स्टार प्लस के फेमस सीरियल अनुपमा में अनुपमा की मुख्य भूमी का निभा रही अभिनेतरी रूपाली गांगुली का बीती रात बर्थडे था जिनके बर्थडे पर सभी ने इन्हें काफी विश दी पर सबसे हटकर और रोमैंटिक अंदाज में इन्हें इनकी को प्लस के फेमस सीरियल अनुपमा में अनुपमा की मुख्य भूमी का निभाएं पर उसे पहले आप इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें स्टार प्लस के फेमस सीरियल अनुपमा में अनुपमा की मुख्य भूमी का निभा रही अभिनेतरी रूपाली गांगुली का बीती रात हैपी वाला बर्थडे था जिनके इस बर्थडे पर सभी ने इन्हें काफी बधाईयां दी पर सबसे हटकर इन्हें अगर किसी ने व गौरव खन्ना जिन्होंने अपने इंस्टाग्राम हैंडल पर अपनी और रूपाली गांगुली की फोटो पोस्ट करते हुए रूपाली गांगुली को बर्थडे विश किया साथ ही रूपाली गांगुली के बर्थडे पर ही गौरव खन्ना ने रूपाली गांगुली के साथ एक romantic गाने पर डांस किया और लख मठकाते हुए खूपसूरत सी वीडियो बनाकर अपने Instagram हैंडल पर उसे भी पोस्ट कर दिया जिसे पोस्ट करने के साथ साथ गौरफ खन्ना ने काफी सारी best wishes भी लिखे जिन्हें जब रूपाली गांगुली के husband अर्श्विन के वर्मा ने देखा तो वो आग बबूला हो गए और कहने लगे की रूपाली तुम्हें थोड़ी शर्म करनी चाहिए तुम किसी गयर मर्द के साथ ऐसे romantic वीडियो बना रही हो और इस तरह से dance कर रही हो जैसे कि गौरफ ही तुम्हारे लिए सब कुछ हो मेरी तो तुम्हें परवा ही नहीं है मेरे साथ तुमने कभी ऐसा dance नहीं किया और गौरफ के साथ बड़ा घुल मिलकर dance कर रही हो कम से कम गौरफ तुम्हें तो थोड़ी शर्म होनी चाहिए। अगर इतना ही शौक है तो अपनी वाइफ के साथ डांस करो। किसी और की वाइफ पर डोरे क्यों डाल रहे हो। आइंदा से ऐसा कुछ करने की जरूरत नहीं है। और अगर तुमने मेरी वाइफ के साथ ऐसा डांस किया तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और रुपाली, तुमसे क्या ही कहूँ, मैं तुम्हारे लिए काफी हूँ, मैं तुम्हारा बिर्थ डे अच्छे से सेलिब्रेट करना चाहता था। पर तुम्हे तो गौरफ से फुरसत ही नहीं, तुम तो उसके साथ ही जादा मसरूफ थी। जो वक्त तुम्हें मुझे देना चाहिए था, वो तुमने गौरफ को दे दिया। और ये साबित कर दिया कि तुम्हारी नजरों में मेरी कोई कदर ही नहीं है। पर छोड़ो, जो भी हो, आइंदा से इस बात का ध्यान रखना, गौरफ के साथ ऐसे रोमैंटिक वीडियोस बनाने की कोई जरूरत नहीं है। तो दोस्तों, आप सभी गौरफ खना के इस रोमैंटिक पर्थडे विश पर क्या रियाक्शन देना चाहेंगे? आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी तमाम खबरे जानने के लिए आप हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।